स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और ये जो वीडियो है ना, ये आज का वीडियो पूरे जीव विज्ञान के प्रत्येक लेसन का Most V.V.I. Objective से भरा वीडियो है। आपको बता दें कि मात्र 30 प्रश्न ही तैयार किए गए हैं, जिसमें से आपको 20 सही करना है। अगर आप 20 सही करते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपने सही में 20 और पूरे ईमानदारी के साथ 20 सही किया है। अगर आप 20 सही कर देते हैं तो समझेंगे कि आपकी तैयारी वाकई the best तैयारी है और इतना तक कि आप एनुअल एग्जाम के लिए बहुत ही जबरदस्त स्टूडेंट साबित होने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। इससे पहले कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं।
तो यहाँ से शुरू होता है आपका फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है कि वैसे पौधे जो पोषण के लिए सड़ी गली चीज़ों पर आश्रित रहते हैं वे कहलाते हैं। तो दिया गया ऑप्शन है परजीवी, मृतजीवी, स्वपोषी, परपोषी। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ख, मृतजीवी। चलिए अब सेकंड क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रकाश संश्लेषी अंगक है। तो इसका सही उत्तर आप बताएंगे। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, हरित लवक। ठीक है, अब देखिए प्रश्न संख्या तीन, किसके द्वारा अमीबा भोजन का अंतर्ग्रहण करता है? तो इसका पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा क, कूटपाद के द्वारा। ठीक है, अब बात करते हैं प्रश्न संख्या चार। प्रश्न संख्या चार कह रहा है कि किसका उपयोग कोशिका द्वारा ऊर्जा उत्पादन के लिए होता है। तो आप बताएंगे, चार ऑप्शन दिया है, एमिनो अम्ल, वसा अम्ल, ग्लूकोज और सुक्रोज। तो आप बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर तीसरा, ग, ग्लूकोज। अब देखते हैं पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न कह रहा है कि अवायवीय श्वसन कोशिका के किस भाग में होता है। ठीक है, तो यहाँ चार ऑप्शन दिया है, माइटोकॉन्ड्रिया, कोशिका द्रव्य, हरित लवक, कोशिका झिल्ली। तो बताइए पांचवा का सही उत्तर क्या होगा। तो इसका सही उत्तर होगा ख, कोशिका द्रव्य। अब आगे देखते हैं छठा प्रश्न। छठा प्रश्न है कि पानी एवं घुलित खनिज का पौधों में स्थानांतरण होता है। तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन दिया है जाइलम नलिकाओं द्वारा, दूसरा दिया है फ्लोएम द्वारा, तीसरा दिया है मृदुतक द्वारा और चौथा है दृढ़तक द्वारा। तो आप बताइए इसमें सही उत्तर क्या होगा। तो छठा का सही उत्तर होगा क, जाइलम नलिकाओं द्वारा। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है सातवां, पौधों में खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण किस रूप में होता है? तो बताएंगे, पहला ऑप्शन है ग्लूकोज, दूसरा है सुक्रोज, तीसरा है स्टार्च और चौथा है प्रोटीन। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, सुक्रोज के द्वारा, ख। ठीक है, अब यहाँ अगला प्रश्न देखेंगे, शुद्ध या ऑक्सीजनित रक्त को हृदय से शरीर के विभिन्न भागों में ले जाने वाली रक्त वाहिनियाँ कहलाती हैं। पहला ऑप्शन है धमनियाँ, दूसरा है शिराएं, तीसरा है अलिंद और चौथा है निलय। तो आप बताएंगे इसका सही उत्तर क्या होगा। तो इसका सही उत्तर पहला ही ऑप्शन हो जाएगा धमनियाँ।
ठीक है, अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या कह रहा है। अगला प्रश्न है कि अगर किसी कारण से किसी मनुष्य का एक वृक्ष कार्य करना बंद कर दें तो उसका परिणाम क्या होगा। पहला ऑप्शन दिया है कि उत्सर्जन बंद हो जाएगा, दूसरा ऑप्शन दिया है दूसरे वृक्ष से उत्सर्जन होगा, तीसरा ऑप्शन दिया है तुरंत मृत्यु हो जाएगी, चौथा दिया है उपरोक्त में कोई नहीं होगा। तो बताएंगे इसका अब सही उत्तर क्या होगा। तो इसका सही उत्तर होगा कि दूसरे वृक्ष से उत्सर्जन होगा, यानी second option is the right answer. ठीक है, अब देखते हैं आगे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दस, वृक्ष किस जैव प्रक्रम का हिस्सा है। ठीक है, तो आपका पहला ऑप्शन है उत्सर्जन और दूसरा ऑप्शन है श्वसन, तीसरा है पोषण और चौथा है परिवहन। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। तो इसका सही उत्तर होगा क, उत्सर्जन। अब बात करते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, हमारे शरीर में विभिन्न जैविक कार्यों का नियंत्रण होता है। पहला है तंत्रिका द्वारा, दूसरा है रसायनों द्वारा, तीसरा है तंत्रिका एवं रसायनों द्वारा, ठीक है, और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो आप ग्यारह का सही उत्तर चुनेंगे ऑप्शन नंबर ग, तंत्रिका एवं रसायनों के द्वारा। ठीक है, अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न है बारह, बीज रहित पौधों के उत्पादन में ये सहायक होते हैं। ठीक है, पहला ऑप्शन दिया है साइटोकाइनिन, दूसरा है ऑक्सिन, तीसरा है जिब्रेलिन्स और चौथा ऑप्शन में दिया है ख और ग दोनों। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, ख और ग दोनों, यानी कि ऑक्सिन और जिब्रेलिन्स। चलिए अब आगे देखते हैं। अगला तेरह नंबर प्रश्न है, मस्तिष्क को मस्तिष्क का कौन सा भाग हृदय स्पंदन तथा श्वसन गति की दर को नियंत्रित करता है। तो बताइए, इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, सेरिब्रम, मेडुला, सेरिबेलम और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो तेरह नंबर प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ख, मेडुला। ठीक है, अब आगे देखते हैं अगला। अगला है चौदह नंबर प्रश्न, इनमें से कौन बुद्धि और चतुराई का केंद्र है। पहला ऑप्शन दे है, पहला ऑप्शन है सेरिबेलम, दूसरा है मेडुला, तीसरा है सेरिबेरम और चौथा नंबर में दिया है कि क और ख दोनों होगा, यानी कि सेरिबेरम और मेडुला। तो आप बताइए कि इस चौदह नंबर के चार विकल्प में सही विकल्प कौन सा होगा। तो चौदह नंबर का सही विकल्प होगा ग, सेरिबेरम, यानी सिर्फ सेरिबेरम होगा। ठीक है, अब देखते हैं प्रश्न संख्या पंद्रह, एस्ट्रोजन स्रावित होता है। पहला ऑप्शन दिया है वृषण द्वारा, दूसरा है अंडाशय द्वारा, तीसरा है लैंगरहैंस की दीपिकाओं द्वारा और चौथा दिया है थायराइड द्वारा। तो बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा। ठीक है, तो पंद्रह का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, ख। ठीक है ना, यहाँ पर ख होगा, अंडाशय द्वारा। ठीक है, अब देखते हैं अब अगला प्रश्न सोलह, इनमें कौन अलैंगिक जनन की विधि है? ठीक है, पहला ऑप्शन दिया है विखंडन, दूसरा है मुकुलन, तीसरा है बीजाणु जनन और चौथा है इनमें से सभी। तो बताइए सोलह नंबर का सही ऑप्शन क्या होगा? तो सोलह नंबर का सही ऑप्शन इनमें से सभी, विखंडन, मुकुलन और बीजाणु जनन तीनों के द्वारा, ठीक है ना, अलैंगिक जनन होता है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है सत्रह, परागकोश में पाए जाते हैं, बताइए क्या? दलपुंज, बरहादल की परागकण की स्त्री केसर। तो बताएंगे आप सत्रह नंबर का सही उत्तर क्या होगा? तो परागकोश में परागकण पाए जाते हैं, ठीक है ना, तो ऑप्शन नंबर ग इज द राइट आंसर, परागकण पाए जाते हैं। अब अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है अठारह नंबर, पुंकेसर के अग्रभाग को कहते हैं, बताइए क्या कहते हैं? वर्तिका कहते हैं कि परागकोश की वर्तिकाग्र की परागनली। तो अठारह नंबर का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड ख, परागकोश, ठीक है ना, पुंकेसर के अग्रभाग को परागकोश कहते हैं। अब आगे देखिए, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या उन्नीस, निम्नलिखित में कौन सा भाग केवल पुरुष जननांग में पाया जाता है? बताइए। पहला है फेलोपियन नलिका, सेकंड है लेबिया माइनोरा और थर्ड ऑप्शन है शुक्रवाहिका और चौथा है परिपक्व पुटक। तो बताएंगे इसमें सही ऑप्शन क्या है, ठीक है। तो उन्नीस का सही उत्तर होगा आपका ग, शुक्रवाहिका। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बीस, स्त्रियों के मासिक चक्र में एक परिपक्व अंडाणु किस दिन अंडाशय से बाहर निकलता है? बताइए। अट्ठाईसवें दिन, चौदह दिन या बीस दिन पर या तीस दिन पर? तो बताइए इसका सही विकल्प क्या होगा? तो बीस का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, चौदहवें दिन। अब बात करते हैं प्रश्न संख्या इक्कीस पर, निम्नलिखित में कौन लैंगिक जनन संचारित रोग नहीं है? बताइए। यानी कि लैंगिक जनन के दौरान कौन सा रोग है जो एक इंसान से दूसरे इंसान में नहीं फैलता है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिया है एड्स, गोनोरिया, सिफिलिस और चौथा है टाइफाइड। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इस तो 21 नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर होगा option number fourth, typhoid. Typhoid है जो लैंगिक जनन के द्वारा संचारित रोग नहीं माना जाता है। अब अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 22। प्रश्न संख्या 22 है, किसी जीव की जीनी संरचना कहलाता है, बताइए। लक्षण या फिनोटाइप, या सेकंड ऑप्शन है जीन, जीन प्रारूप या जीनोटाइप, या तीसरा अनुवांशिकी, या चौथा है विभिन्नता। तो बताइए 22 नंबर का सही ऑप्शन क्या होगा? तो 22 का सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, जीन प्रारूप या जीनोटाइप, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है 23, तेईस नंबर क्वेश्चन है, मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए किस पौधे का चयन किया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा साधारण मटर का, ठीक है ना। तो तेईस का ऑप्शन नंबर पहला ही सही हो जाएगा, साधारण मटर। अब बात करते हैं चौबीस नंबर प्रश्न का, तो निम्नलिखित में कौन उत्पादक है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है सर्प, दूसरा है मेढक, तीसरा है ग्रासहॉपर और चौथा है घास। तो बताइए चौबीस का सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, घास। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है पच्चीस, ओजोन परत का अवक्षय के लिए मुख्य रूप से कौन जिम्मेवार है? कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन या नाइट्रोजन ऑक्साइड? तो इसका पच्चीस का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ग, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ठीक है, अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न छब्बीस नंबर है कि किण्वन निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया है? तो छब्बीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, एनॉक्सी श्वसन। अब बात करते हैं अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या सत्ताईस, किस प्रकार के जनन में जनक के शरीर का अस्तित्व बना रहता है? तो सत्ताईस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, मुकुलन। ठीक है, अब देखते हैं अट्ठाईसवें प्रश्न को, हाइड्रिला पौधे में रंध्र कहाँ पाए जाते हैं? तो अट्ठाईस नंबर का सही उत्तर होगा, आप पहले ऑप्शन को देख लीजिए। पहला ऑप्शन है पत्तियों पर, दूसरा है तना पर, तीसरा है पत्तियों एवं तना दोनों पर, और चौथा है कि इनमें से कोई नहीं। तो बताइए अट्ठाईस का सही उत्तर क्या होगा? तो अट्ठाईस का सही उत्तर होगा इनमें से कोई नहीं। देखिए हाइड्रिला एक जलीय पौधा है जिसमें रंध्र पाया ही नहीं जाता है। ठीक है, तो इसलिए इसका अट्ठाईस का अट्ठाईस का जो है फोर्थ नंबर ऑप्शन होगा, क्योंकि न पत्तियों के द्वारा पाया जाता है, न तना के द्वारा, न पत्तियों एवं तना, यानी ये तीनों ऑप्शन जो है ना, ये तीनों ऑप्शन गलत है और फोर्थ नंबर सही है, इसलिए कि हाइड्रिला पौधा एक जलीय पौधा है जिसमें रंध्र नहीं पाया जाता है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है उनतीस, यीस्ट किस वर्ग का एक कोशिकीय जीव है? तो उनतीस का सही ऑप्शन होगा कवक। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अंतिम प्रश्न तीस, निम्नलिखित में किसमें द्विविभाजन नहीं होता है? तो तीस का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, हाइड्रा।
तो देखा ना आपने कितना ज़बरदस्त सीरीज रहा। तो आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो था जो कि आपके एनुअल एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित होने वाला है। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।